Well, dear students, myself Doctor Ashish Garg, Associate Professor in Chemistry, Seth R N RUIA Government College, Ramgarh Shekhawati, District Sikar, Rajasthan. बच्चों बीएससी पार्ट थर्ड में सेकंड पेपर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हमने टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है proteins, amino acids and nucleic acids. The correct name is amino acid, proteins and nucleic acids. इसमें this is the eleventh part और मैं आपको इससे पहले पार्ट नाइन एंड पार्ट टेन के अंदर अमीनो एसिड्स के सिंथेसिस के बारे में ब-, मैंने बताया है। बच्चों यहां पर sixth reaction synthesis, method of synthesis, this is the Curtius reaction. किस प्रकार से हम अमीनो एसिड्स का सिंथेसिस करते हैं, मैंने आपको इससे पहले डराप्स की सिंथेसिस बताया था, that is the part of ninth. और नाइन्थ पार्ट में डराप्स की सिंथेसिस में देखिए बच्चों मैंने आपको वहां पर कर्टियस रिएक्शन का जिक्र किया था इस पार्ट का, ये सी लाइक this, ये reaction same to same reaction Darabsky synthesis में, राइट। और मैंने वहां पर जिक्र किया था आपसे कि इस जगह पर कर्टियस रिएक्शन होती है। देखिए बच्चों, we start from malonic ester. See this is the malonic acid. Enolates के अंदर मेलोनिक एस्टर मैंने पढ़ाया है और इस फॉर्मूले को मैंने लिखना बताया है। This is the malonic acid और इसका एस्टर हम किस तरह से लिखेंगे, like this. This is the ester, this is the ester of malonic acid. What we are doing here, sodium salt. This is the sodium ethoxide, you know, uh, sodium salt formation, sodium लवण निर्माण। मेलोनिक एस्टर का हम सोडियम लवण बनाते हैं बच्चों। This is the methylene group, you know, uh, reactive methylene group, because this CH2 group is surrounded by two electron attracting groups, esters, so that यहां पर हाइड्रोजन जो मिथाइलिन ग्रुप की होती हैं वो रिएक्टिव हो जाती हैं। और बच्चों यहां पर क्या होता है, जब सोडियम एथॉक्साइड के साथ हम रिएक्शन कराते हैं, एक हाइड्रोजन बाहर निकलती है and Na plus. This is the formation of malonic ester का सोडियम लवण का निर्माण होता है। हम यहां पर कराते हैं इसका एल्काइलेशन।
ये एक एक स्टेप मैंने इनोलेट्स के अंदर मेलोनिक एस्टर में, एसिटोएसिटिक एस्टर में अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है। हम रिएक्शन कराते हैं सी एच थ्री सी एल के साथ, तो यहाँ एन ए सी एल बाहर निकलता है और फॉर्मेशन होता है लाइक this alkylation. बच्चों further reaction with the hydrazine N H two N H two, hydrazine के साथ अभिक्रिया होती है और यहां पर इथाइल अल्कोहल ये बाहर निकलता है। क्या फॉर्मेशन होता है? C O N H N H two. You know this is the part of Curtius reaction. और मैं आपको बता दूं कि डाराब्स की सिंथेसिस के अंदर ये स्टेप मैंने आपको बताया था, सेम रिएक्शन है और कर्टियस रिएक्शन भी, अ, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। बच्चों यहां पर reaction with ethyl alcohol, now formation of acid azide का फॉर्मेशन होता है। ये बच्चों see this is azide, acid azide का फॉर्मेशन होता है। Now see this is the hydrolysis, you know. Further reaction with the ethyl alcohol, बच्चों यहां पर removal of N two gas, nitrogen बाहर निकलती है और फॉर्मेशन होता है यहां पर N H C O O C two H five, N two यहां पर बाहर निकलती है, रीअरेंजमेंट रिएक्शन एंड फॉर्मेशन यहां होता है N H C O O C two H five. देखिए फर्दर हम इसका हाइड्रोलाइसिस कराते हैं, then मैंने इसको बिल्कुल डॉटेड लाइन से शो किया है किस तरह से यहाँ जल, अ, जल अपघटन होगा and formation of this N H two, right, and this is the alanine. इसको बोलते हैं हम C H two glycine and this is the alanine. तो बच्चों ये sixth synthesis of Amino Acids हमने पढ़ा, जो हमारे, अ, पाठ्यक्रम का भाग है। एक और important synthesis, this is the from malonic ester. बच्चों मैंने आपको बताया कि किस तरह से मेलोनिक एसिड से मेलोनिक एस्टर, मैंने ये दोनों सिंथेसिस यहां पर आपको बताए हैं क्योंकि <clears throat> it is a different method. This is the Curtius reaction, है ना। और यहां पर देखिए, यहां पर हम करा रहे हैं इसका ब्रोमिनेशन, ये अलग मेथड है। यहां पर देखिए मेलोनिक एस्टर से We start from alpha halogen acid. See बेटा देखो, ये वाला एसिड ग्रुप है, तो मेलोनिक एस्टर से, this is the malonic ester, और इससे क्या बन रहे हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड के बाद नेक्स्ट कार्बन अल्फा, तो this is the alpha halo acids. तो मैंने बताया आपको कि मेलोनिक एस्टर से अल्फा हेलोजन एसिड का फॉर्मेशन होता है, और जिनका अमेनी-, एम-, एम-, एमिनेशन हम यहां पर क्या कर रहे हैं, इसका अमोनीकरण करते हैं। तो अमोनीकरण करने पर यहां पर एमिनो एसिड्स का फॉर्मेशन होता है। बच्चों देखिए मेलोनिक एस्टर, और मेलोनिक एस्टर का हमने यहां पर फॉर्म किया sodium salt, clear, C H minus N A plus, तो ये बनता है बच्चों मेलोनिक एस्टर का सोडियम सॉल्ट। सेम वे हम यहां पर इसका कराते हैं alkylation with C H three C L, R C L, you know we use, uh, alkyl halide, N A C L यहां बाहर निकलता है, क्या फॉर्मेशन होता है, R C H like this, clear. इसका हाइड्रोलाइसिस कराने पर यहां पर इस तरह से, इस तरह से बच्चों हम इसका हाइड्रोलाइसिस कराते हैं, तो यहां क्या बनता है, like this dicarboxylic acid, this is the malonic acid. What we can say, alkyl substituted malonic acid. देखो बेटा इसको हम क्या बोलते हैं, मेलोनिक एसिड, और यहां पर एक हाइड्रोजन किससे रिप्लेस कर दिया, एल्किल ग्रुप से। So this is the formation of alkyl substituted malonic acid. बच्चों इसका हम क्या कराते हैं, हेलोजिनेशन, राइट। कहां पर रिएक्शन होगी, इस जगह पर, ये हाइड्रोजन बी आर से रिप्लेस होगा and formation of alpha halo dicarboxylic acid. इसको गर्म करते हैं, एक कार्बन के ऊपर दो carboxylic acid group, so that removal of, removal of CO two and formation of R C H B R C O H. बच्चों इसकी रिएक्शन हम कराते हैं अमोनिया के साथ, एच बी आर बाहर निकलता है और फॉर्मेशन यहां पर होता है अमीनो एसिड्स, राइट। तो इस सेशन में हमने मेलो-, अ, अ, एमिनो एसिड्स संश्लेषण करने की दो विधियां, कर्टियस रिएक्शन एवं मेलोनिक एस्टर से, इसका हमने अध्ययन किया। तो that's all in this session, thank you very much.